तो बच्चों पढ़ाई में डाउट आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल में आपको डाउट है उस क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल छठी से बारहवीं IIT-JEE NEET या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य किसी भी State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे केवल Doubtnut App पर। साथ ही Doubtnut App पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिनका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक फर्स्ट। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं और बोर्ड परीक्षा 2022 में शामिल है तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको Science के सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा 2022 में 101% पूछे जाएंगे। तो इन क्वेश्चंस को आपको बोर्ड परीक्षा 2022 से पहले आपको अच्छे से तैयार करना है। और ये आपके Science की बुक है, साथ में आपको लेकर बैठनी है। और जो क्वेश्चंस मैं आपको इस बुक के अंदर टिक करवाने वाला हूं वो क्वेश्चन आपको साथ साथ में टिक करने हैं। और जो बच्चे Science के अंदर पास होना चाहते हैं अच्छे नंबर से, और जो Science के अंदर 80 में से 80 नंबर बनाना चाहते हैं, तो उनको 80 में से 80 बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। बस आपको जो क्वेश्चन मैं आपको बुक के अंदर टिक करवाने वाला हूं वही क्वेश्चन आपको इम्पोर्टेंट है, वही क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करने हैं। तो सबसे पहले हम बात करें आपके जो चैप्टर हैं, चैप्टर नंबर 1 है आपकी रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले आपको कौन-कौन से क्वेश्चन टिक करने हैं, जो क्वेश्चन मैं आपको टिक करवा रहा हूं वही क्वेश्चन है आपको अच्छे से तैयार करने हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 आपको टिक करना है और यहाँ पर 2022 आपको नोट करना है कि वायु में जलाने से पहले जो मैग्नीशियम रिबन होता है उसको साफ क्यों किया जाता है। तो एक क्वेश्चन आपको ये टिक करना है। और उसके बाद में जो क्वेश्चन मैं आपको टिक करवा रहा हूं बस आपको वही क्वेश्चन पढ़ने हैं अच्छे से, बार-बार उन क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद में देखिए ये तीसरा क्वेश्चन आपको तैयार करना है कि निम्न अभिक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए। इसमें दो आपको रासायनिक समीकरण दे रखे हैं, इन दोनों में आपको उपचयित और अपचयित पदार्थों की पहचान करनी है कि कौन सा अपचयित पदार्थ है और कौन सा उपचयित पदार्थ है। उसके बाद में एक आपके क्वेश्चन नंबर 6 ये आपको नोट करना है, इसको भी आपको टिक करना है कि निम्न रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। यहाँ पर आपको 4 समीकरण दे रखे हैं, तो समीकरण संतुलित करना भी आपको अच्छे से आना चाहिए। क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 भी आपके 2022 की बोर्ड परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, इसका आपको वर्णन करना है।
और उसके बाद में एक है आपके क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह को भी आपको टिक करना है। और ये क्वेश्चन काफ़ी बार आपकी, हर बार ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आता है कि एक भूरे रंग का चमकदार तत्व है, अक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व अक्स और उस काले रंग के यौगिक का नाम आपको लिखना है। उसके बाद में जो दूसरा चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन में जितने भी क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट थे जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में आने वाले हैं, उन क्वेश्चंस को मैंने टिक करवा दिया, वही क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। अब है आपके चैप्टर नंबर दो है अम्ल क्षारक और लवण। अब देखिए अम्ल क्षारक और लवण, इस चैप्टर में आपको कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जो आपको पढ़ने हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर वन तैयार करना है, इसको टिक करें कि पीतल और तांबे के बर्तनों में दही और खट्टे पदार्थ हैं, उनको क्यों नहीं रखा जाना चाहिए, क्यों नहीं रखने चाहिए। और उसके बाद में एक है आपके दूसरा क्वेश्चन है, इसको टिक करें कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों करता है, कि अम्ल का जो जलीय विलयन है वो क्यों विद्युत का चालन करता है, तो इसको भी आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन आपको टिक करना है, C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है, तो इसका प्रचलित नाम क्या होगा आपके विरंजक चूर्ण। और एक है आपके तीसरा क्वेश्चन, इसको टिक करना है कि कठोर जल को मृदु करने के लिए किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है, कि जो कठोर जल होता है उसको मृदु करने के लिए कौन से सोडियम यौगिक का हम उपयोग करते हैं, तो ये क्वेश्चन आपको टिक करना है। और अभ्यास प्रश्न में आपको पहला क्वेश्चन कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच क्या होगा, तो ये आपको बताना है। और उसके बाद में एक है आपके क्वेश्चन नंबर चार, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही है, तो ये क्वेश्चन आपको तैयार करना है। एक है आपके क्वेश्चन नंबर चौदह और क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इन दोनों क्वेश्चन को भी आपको टिक करना है। उसके बाद में जो तीसरा चैप्टर है हमारा धातु एवं अधातु, तो धातु और अधातु वाला जो चैप्टर है इसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन तैयार करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न संख्या एक है, इसको आप याद करें, अच्छे से आपको टिक करें, अच्छे से आपको तैयार करें कि ऐसी धातु का उदाहरण दीजिए जो कमरे के ताप पर द्रव होती है, यानी कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु का नाम लिखिए और चाकू से आसानी से काटी जा सकने वाली धातुओं के नाम, और उष्मा की सबसे अच्छी चालक धातु कौन सी होती है और उष्मा की कुचालक धातु कौन सी होती है। तो ये चार क्वेश्चन है, ये चारों आपको अच्छे से आने चाहिए। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर दो कि इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए, जिसमें पहला है भाप के साथ आयरन और दूसरा है जल के साथ कैल्शियम और पोटेशियम। तो इनके रासायनिक समीकरण हैं वो आपको जरूर याद करने हैं। और उसके बाद में यहाँ पर इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है आपके इस प्रश्न पर। और नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, यहाँ पर एक क्वेश्चन है हमारा, तो इस क्वेश्चन को आप जरूर तैयार करें कि निम्न पदों की परिभाषा दीजिए। ये क्वेश्चन आपके हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, इस बार भी पूछा जाएगा। इसमें पहला पूछा है आपके खनिज, यानी खनिज की आपको परिभाषा बतानी है। दूसरा है आपके अयस्क, अयस्क की परिभाषा बतानी है। तीसरा है आपके गैंग, तो गैंग की भी आपको परिभाषा बतानी है। यानी इन तीनों की आपको केवल परिभाषा है वो याद करनी है। उसके बाद में हम अभ्यास क्वेश्चन की बात करें तो अभ्यास में एक तो आपको दूसरा क्वेश्चन पढ़ना है। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए कौन सी कौन सी विधि ज़्यादा उपयुक्त है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं और एक है अभ्यास में छठा क्वेश्चन है आपके उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, कोई दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के उदाहरण दीजिए। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर टेन है, लोहे को जंग से बचाने के लिए दो तरीके बताइए, यानी लोहे को जंग से बचाने के लिए कौन कौन से तरीके हैं, कौन कौन से उपाय हैं वो आपको लिखने हैं। एक है आपके क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें आपको कारण बताना है। यहाँ पर आपको चार क्वेश्चन दे रखे हैं, चारों आपको कंप्लीट याद करने हैं। और बस आपको ती, जो तीसरा चैप्टर है इसमें केवल इतने ही क्वेश्चन तैयार करने हैं। उसके बाद में देखिए चैप्टर नंबर चार और चैप्टर नंबर पाँच, इनको पूरी तरीके से हटा दिया गया है, क्योंकि इस बार कोविड के चलते स्कूल है स्कूल है वो आपके काफ़ी लंबे समय से खुले, तो इस कारण आपका जो कुछ सिलेबस है Science के अंदर वो आपके कम किया गया है। तो इसमें चौथा और पांचवा जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर फोर है आपके कार्बन और उसके यौगिक, और पांचवा चैप्टर आपके तत्वों के आवर्त वर्गीकरण और गुणधर्म, तो वो वाला चैप्टर और ये आपके चैप्टर नंबर चार, ये दोनों चैप्टर आपके कंप्लीट रूप से संपूर्ण तरीके से हटा दिया गया है, इसमें आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। अब हम सीधे आपके चैप्टर नंबर छः पर आते हैं। चैप्टर नंबर छः है हमारा जैव प्रक्रम, यानी जैव प्रक्रम वाले चैप्टर के अंदर आपको कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो मैंने मोस्ट इम्पोर्टेंट जो मैंने टिक करवाए हैं, जो मैं आपको टिक करवाने वाला हूं बुक के अंदर। तो देखिए चैप्टर नंबर छः है आपके जैव प्रक्रम। अब जैव प्रक्रम में आपको कौन कौन से क्वेश्चन तैयार करने हैं, तो सबसे पहले देखिए आपके question number three, question number three है, इसको टिक करें आप कि किसी जीव द्वारा किन कच्ची सामग्रियों का उपयोग किया जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में, सप्लीमेंट्री एग्जाम में एक क्वेश्चन है, ये आपके रिपीट हो चुका है, इस बार भी आपके बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि समपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में क्या अंतर है, ये क्वेश्चन टिक करना है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर चार, पाचक एंजाइमों का क्या कार्य है, पाचक एंजाइमों का क्या कार्य है। तो ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी बार आपकी बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो आपको दे रखा है कि ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से भिन्न जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने के विभिन्न पंथ क्या है। तो ये विभिन्न पंथ है, ये आपको बताने हैं। ये वाला क्वेश्चन भी आपको अच्छे से तैयार करना है। और उसके बाद में इस पेज पर कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो आपको पढ़ना है, अच्छे से आपको पढ़ना है। और यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, ये आपको तैयार करना है कि वृक्काणु या नेफ्रॉन की रचना तथा क्रियाविधि है, उसका आपको क्या करना है, वर्णन करना है। ओके, और अभ्यास प्रश्न की हम बात करें तो अभ्यास में आपके सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर चार, पाइरुवेट के विखंडन में यह CO2 जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया किसमें होती है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर एट, इसको टिक करना है, वायवीय और अवायवीय श्वसन में क्या अंतर है। सबसे टॉप क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बार 101% ये क्वेश्चन आने वाला है। कुछ जीवों के नाम लिखिए जिसमें अवायवीय श्वसन पाया जाता है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर बारह, जाइलम तथा फ्लोएम में पदार्थों के वहन में क्या अंतर है, यानी जाइलम और फ्लोएम है उसमें आपको अंतर पूछा गया है, तो अंतर आपको आना चाहिए। और उसके बाद में चैप्टर नंबर सात है आपके नियंत्रण और समन्वय। तो नियंत्रण और समन्वय वाला जो चैप्टर है इसमें आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको टिक करवाने वाला हूं, जो आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में आने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर वन टिक करना है, इसको तैयार भी करें अच्छे से। प्रतिवर्ती क्रिया तथा टहलने के बीच क्या अंतर है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर पाँच, प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क है उसकी क्या भूमिका है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके ये वाला क्वेश्चन आपके 101% इस बार 2022 की बोर्ड परीक्षा में आने वाला है कि पादप हार्मोन क्या है, यानी पादप हार्मोन की आपको परिभाषा बतानी है। और एक है आपके तीसरा क्वेश्चन कि उस पादप हार्मोन का उदाहरण दीजिए जो वृद्धि को बढ़ाता है, यानी जो वृद्धि को बढ़ाने वाला पादप हार्मोन कौन सा है, तो उसका नाम लिखना है। और एक आपके दूसरा क्वेश्चन तैयार करना है आपको कि आयोडीन युक्त जो नमक है उसके उपयोग की सलाह क्यों दी जाती है, तो आयोडीन युक्त नमक के उपयोग की सलाह क्यों दी जाती है ये आपको पढ़ना है। और अभ्यास प्रश्न में आपको पहला प्रश्न टिक करना है, निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं। और एक है दूसरा प्रश्न कि दो तंत्रिका कोशिका के मध्य जो खाली स्थान होता है उसको हम सिनेप्स बोलते हैं, ठीक है। तो प्रश्न है वो इस प्रकार से भी आपकी बोर्ड परीक्षा में आ सकता है कि सिनेप्स किसे कहते हैं।
और एक है आपके क्वेश्चन नंबर पाँच कि एक तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन की संरचना बनाइए और इसके कार्यों का वर्णन कीजिए। ये आपके टॉप क्वेश्चन है, यानी 101 प्रतिशत ये क्वेश्चन आपको बोर्ड परीक्षा 2022 में मिलेगा। अच्छे से आपको तैयार करना है। बस आपको इस अभ्यास में केवल तीन ही क्वेश्चन पढ़ने हैं, बाकी जो चैप्टर के अंदर से जो मैंने क्वेश्चन टिक करवाए हैं उनको आपको जरूर पढ़ना है। उसके बाद में देखिए चैप्टर नंबर आठ है जीव जनन कैसे करते हैं, तो इस चैप्टर को हटा दिया गया है, यानी बायो जो पोर्शन है उसमें आपके चैप्टर नंबर आठ को हटाया गया है पूरी तरीके से, तो इसमें आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। ओके, अब हमारा जो चैप्टर नंबर नाइन है, चैप्टर नंबर नाइन है आनुवांशिकता और जैव विकास। तो आनुवांशिकता और जैव विकास वाले चैप्टर के अंदर कौन कौन से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको अच्छे से तैयार करने हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन टिक करवा देता हूं इस चैप्टर के अंदर से, यानी चैप्टर के अंदर से आपके कौन कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके आ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन मुझे मिला है कि वे कौन से कारक हैं, वे कौन से कारक हैं जो नई जाति के उद्भव में सहायक होते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप टिक करें, इसमें से ये क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा 2022 में आपके लिए खास इंपॉर्टेंट है और आ भी सकता है ये क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा चांस है इस क्वेश्चन का। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तीसरा प्रश्न, जीवाश्म क्या है, यानी जीवाश्म की परिभाषा और वे जैव विकास प्रक्रम के विषय में क्या दर्शाते हैं, तो ये भी आपको इसमें लिखना है। और अभ्यास प्रश्न की हम बात करें तो अभ्यास में एक तो आपको दूसरा प्रश्न तैयार करना है कि समजात जो अंग है उनके क्या उदाहरण हैं, समजात अंगों के क्या उदाहरण हैं। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः क्या दिया गया है कि समजात तथा समरूप अंगों को उदाहरण देकर समझाइए। तो समजात और समरूप जो अंग है उनको आपको उदाहरण देकर समझाना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 101 प्रतिशत बोर्ड परीक्षा 2022 में आने वाला है। और एक आठवां प्रश्न है आपकी विकासीय संबंध स्थापित करने में जीवाश्म का क्या महत्व है। ओके, अब देखिए जो चैप्टर नंबर टेन है हमारा प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन। ओके, तो इसमें से बोर्ड परीक्षा 2022 में काफी क्वेश्चंस हैं जो इस चैप्टर से आपको देखने को मिलेंगे, तो मैं आपको वही क्वेश्चन टिक करवा रहा हूं जो क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। ओके, यानी कचरा पट्टी आपको नहीं पढ़नी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तो पहला प्रश्न आपको पढ़ना है कि अवतल दर्पण के मुख्य फोकस को परिभाषित कीजिए, और एक तीसरा प्रश्न है उस दर्पण का नाम बताइए जो बिंब का सीधा तथा आवर्धित प्रतिबिंब बना सके। तो इसमें दो क्वेश्चन इसमें पढ़ने हैं और एक है आपके उदाहरण 10.2, तो उदाहरण 10.2 है, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, ये भी आने वाला है। कोई 4.0 सेंटीमीटर साइज का बिंब है वो किसी 15.0 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 25.0 सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है। दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखा जाए कि स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त हो, इसकी साइज प्रकृति हमें ज्ञात करनी है। तो ये क्वेश्चन आपको टिक करना है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आपके दूसरा क्वेश्चन है और एक आपके पांचवा क्वेश्चन है। इन दोनों क्वेश्चन को आप टिक कर लें कि हीरे का अपवर्तनांक 2.42 है, तो इस कथन का क्या अभिप्राय है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। उसके बाद में एक है आपके एग्जाम्पल 10.4, उदाहरण 10.4 है, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसको भी आपको फाइंड करना है, इसको भी आपको अच्छे से तैयार करना है। और प्रश्न की हम बात करें तो इसमें पहला प्रश्न है कि किसी लेंस की वन डायोप्टर क्षमता को परिभाषित कीजिए। और एक है तीसरा क्वेश्चन, इसको भी टिक करें, दो मीटर फोकस दूरी वाले किसी अवतल लेंस की जो क्षमता है वो अपने को ज्ञात करनी है। और अभ्यास क्वेश्चन की हम बात करें तो अभ्यास में एक तो पहला क्वेश्चन आपको पढ़ना है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, तो एक क्वेश्चन तो अभ्यास में ये पढ़ना है। और उसके बाद में एक है आपके क्वेश्चन नंबर तेरह कि एक समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस एक है, तो इसका क्या अर्थ है। यानी अभ्यास में केवल दो ही क्वेश्चन पढ़ने हैं, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर तेरह। उसके बाद में ग्यारह का जो चैप्टर है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, इसको हटा दिया गया है, तो इसके अंदर इस चैप्टर में आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। अब हम चैप्टर नंबर बारह की बात करें, चैप्टर नंबर बारह है आपके विद्युत। तो विद्युत वाला जो चैप्टर है, इलेक्ट्रिसिटी वाला जो चैप्टर है, इसके अंदर भी काफी क्वेश्चन हैं जो आपको तैयार करने हैं, जो आपकी बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं। इस चैप्टर से भी मैंने कोई कचरा पट्टी क्वेश्चन नहीं लिया है, मैंने वही क्वेश्चन उठाया है, वही क्वेश्चन मैं आपको टिक करवाऊंगा जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए महत्वपूर्ण है, यानी बोर्ड परीक्षा 2022 में आने वाला है, यानी गारंटेड क्वेश्चन मैंने लिए हैं जो आपके 100% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए 12.1 वाला जो उदाहरण है, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में से 0.5 एम्पियर विद्युत धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है, विद्युत परिपथ से प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण ज्ञात कीजिए। आ, अब तक ये क्वेश्चन तीन या चार बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। और यहाँ पर दूसरा प्रश्न, विद्युत धारा के मात्रक की परिभाषा लिखिए। अब देखिए ये क्वेश्चन है, यह आपके इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि विद्युत धारा का मात्रक आपको पता है एम्पियर होता है, तो वन एम्पियर की परिभाषा लिखिए। और एक है तीसरा प्रश्न, एक कुलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या, यानी एक कुलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, इस प्रकार से पूछा जा सकता है। और उदाहरण नंबर 12.2 के 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदु हैं, उनके बीच दो कुलाम आवेश है, उसको ले जाने में कितना वर्क हमें करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन। और एक है तीसरा क्वेश्चन, 6 वोल्ट बैटरी से गुजरने वाले हर एक कुलाम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है, तो ये क्वेश्चन भी आपको पढ़ना है।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है 12.4, एग्जाम्पल नंबर 12.4 और 12.3। तो देख सकते हैं आप 12.3 आपको क्या दिया गया है, यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध 1200 ओम है, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट पढ़ना है, अच्छे से आना चाहिए आपको। एक है आपके उदाहरण नंबर 12.4, इसको भी अच्छे से तैयार करना है। यानी इस प्रश्न में केवल दो एग्जाम्पल आपको तैयार करने हैं। उसके बाद में नेक्स्ट जो प्रश्न है हमारा, इस पर उदाहरण नंबर 12.6 है। ये उदाहरण 12.6 ये काफ़ी बार बोर्ड परीक्षा में रिपीट हो चुका है, इस बार भी आ सकता है, इस क्वेश्चन के चांस हैं। और एक है क्वेश्चन नंबर वन, इसको टिक करें कि किसी चालक का प्रतिरोध कौन कौन से कारकों पर निर्भर करता है, तो ये क्वेश्चन भी आपको तैयार करना है। उसके बाद में हम बात करें आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इस प्रश्न पर नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उदाहरण नंबर 12.11, किसी चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकंड सौ सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। और एक तीसरा प्रश्न है कि 20 ओम प्रतिरोध की कोई विद्युत स्त्री है वो 5 एम्पीयर विद्युत धारा लेती है, 30 सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा हमें ज्ञात करनी है। और नेक्स्ट प्रश्न पर हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उदाहरण है आपके 12.12। तो उदाहरण 12.12 में कोई विद्युत स्त्री, कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है, यदि बल्ब से 0.50 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति हमें ज्ञात करनी है। और उसके बाद में 12.13 वाला उदाहरण भी आपको आना चाहिए। और प्रश्न की हम बात करें तो दूसरा प्रश्न है ना, ये आपको करना है। यानी इस चैप्टर से ज़्यादा जो चांस है वो आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन के हैं, यानी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर नंबर 12 इलेक्ट्रिसिटी वाला जो चैप्टर है, विद्युत वाला जो पार्ट है, उसमें से काफ़ी क्वेश्चंस हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन है वो आपके न्यूमेरिकली पूछे जाएंगे। उसके बाद में चैप्टर नंबर 13 है आपके विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, इसमें आपको क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचिए, ये क्वेश्चन तैयार करना है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुणों की सूची बनाइए, यानी चुंबकीय क्षेत्र जो रेखाएं हैं उनके चार गुण आपको याद करने हैं। और दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है, ये यानी इसमें तीनों ही क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको टिक करना है कि फ्लेमिंग है उसका वाम हस्त नियम लिखिए। फ्लेमिंग का जो वाम हस्त नियम है वो आपको बताना है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से याद करें। उसके बाद में देखिए यहाँ पर प्रश्न संख्या एक आपको दे रखी है, किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रेरित करने के विभिन्न ढंग स्पष्ट कीजिए। तो इसमें ये पहला क्वेश्चन आपको पढ़ना है, अच्छे से आना चाहिए।
और उसके बाद में यहाँ पर दो क्वेश्चन यहाँ पर है। पहला क्वेश्चन आपको टिक करना है कि विद्युत परिपथों तथा साधिंत्रों में सामान्यतः उपयोग होने वाले दो सुरक्षा उपायों के नाम लिखिए। और एक है क्वेश्चन नंबर तीन, घरेलू विद्युत परिपथों में अतिभारण से बचाव के लिए क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। और अभ्यास में तीसरा प्रश्न है, विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को क्या कहा जाता है। और उसके बाद में इसमें से भी काफी क्वेश्चन है। एक तो क्वेश्चन नंबर सात है, चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करने के तरीके। और एक है नौवां क्वेश्चन, किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित विद्युत धारावाही चालक पर आरोपित बल कब ज्यादा होता है। एक ग्यारहवां प्रश्न विद्युत मोटर वाला, और एक पंद्रहवां क्वेश्चन और सोलहवां क्वेश्चन आपके विद्युत जनित्र वाला है। तो यहाँ पर भी देखिए अभ्यास में मैंने टोटल आपको छह क्वेश्चन टिक करवाए हैं, एक पीछे है आपके और पांच क्वेश्चन ये हैं, तो ये आपको पढ़ने हैं। उसके बाद में देखिए चैप्टर नंबर चौदह है आपके ऊर्जा के स्रोत। तो ये चैप्टर है ये कंप्लीट आपके हटा दिया गया है। ओके, तो इस चैप्टर में आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। अब हम सीधे आते हैं आपके चैप्टर नंबर पंद्रह। चैप्टर नंबर पंद्रह है आपके हमारा पर्यावरण, यानी चैप्टर नंबर चौदह को हटाया गया है पूरा और कुछ भी नहीं पढ़ना है। चैप्टर नंबर पंद्रह है हमारा पर्यावरण। हमारा पर्यावरण वाला जो चैप्टर है इसमें कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपको टिक करने हैं। बाकी ये चैप्टर बहुत इजी है। ये जो क्वेश्चन मैं आपको टिक करवा रहा हूँ एकदम आसान क्वेश्चन है। इसमें दूसरा क्वेश्चन है पारितंत्र में अपमार्जकों की क्या भूमिका है। एक क्वेश्चन आपको ये टिक करना है। और उसके बाद में एक है आपके यहाँ पर दूसरा जो प्रश्न है, काफी बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है कि आप कचरा निपटान की समस्या कम करने में क्या योगदान कर सकते हैं, किन्हीं दो तरीकों का वर्णन कीजिए। ओके, और अभ्यास की हम बात करें तो अभ्यास में एक ही क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर छह कि जैविक आवर्धन क्या है और क्या पारितंत्र के विभिन्न पोषक स्तरों पर जैविक आवर्धन का प्रभाव भिन्न भिन्न होगा। तो एक क्वेश्चन आपको ये पढ़ना है। ओके, उसके बाद में चैप्टर नंबर सोलह है आपके प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन। तो इस चैप्टर के अंदर एक तो देखिए यहाँ पर आपको पांच आर सिद्धांत दे रखे हैं, ये पांच आर सिद्धांत जरूर पढ़ने हैं। देखिए यहाँ पर कम उपयोग, पुनः उपयोग, पुनः चक्रण, पुनः प्रयोजन, तो ये सिद्धांत आपको जरूर पढ़ने हैं। और उसके बाद में और क्या-क्या क्वेश्चंस हैं जो आपको आने चाहिए, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आपको तैयार करने हैं। दो क्वेश्चन आपके ये हैं। इसमें पहला क्वेश्चन आपको अच्छे से पढ़ना है कि हमें वन और वन्य जीवों का संरक्षण क्यों करना आवश्यक है, और दूसरा है संरक्षण के लिए कुछ उपाय दीजिए। तो ये क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। इस चैप्टर में केवल इतने ही क्वेश्चन हैं।
जो चैप्टर नंबर 16 है इसमें आपको यही क्वेश्चन पढ़ने हैं। और जो क्वेश्चन मैंने इस बुक के अंदर आपको टिक करवाया है वो क्वेश्चन आपके 101% क्वेश्चन है, यानी गारंटेड क्वेश्चन है। इनके अलावा आपके Science का जो पेपर है होगा बोर्ड परीक्षा 2022 में, उस पेपर में इन क्वेश्चंस के अलावा कुछ भी नहीं आने वाला है। यानी यही क्वेश्चंस हैं, मैंने काफ़ी रिसर्च किया है इन क्वेश्चंस पर, बोर्ड के जो 10 साल के पेपर हैं उनको लिए हैं और उनसे मैंने रिसर्च किया है कि ये क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। तो कंप्लीट आपको अच्छे से और बोर्ड परीक्षा 2022 से पहले ये सारे क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं।